नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ मैं आपके अपने चैनल पे Vimsha Stock Market पे। आज हम डिस्कस करेंगे गाइज महिंद्रा ग्रुप में से M&M financial services limited. ये एक प्राइवेट सेक्टर एनबीएफसी कंपनी है और जहाँ प्रमोटर्स 52.16% स्टेक होल्ड करते हैं इस कंपनी में, और जहाँ mutual funds, other domestic institution and foreign institution ने अपना स्टेक बढ़ाया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो ये एक पॉजिटिव अप्रोच आप मान सकते हो ये शेयर के लिए एंड इनके इन्वेस्टर्स के लिए। एंड रिटेलर की होल्डिंग कम हुई है, मींस रिटेलर ने अच्छा खासा माल बेचा है एंड एनबीएफसी कंपनी की डिमांड बढ़ रही है गाइस, तो ये चीज को आप नोट करना। और जहाँ कल ही कंपनी के नंबर आए थे जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नंबर ठीक थे, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर कहीं ना कहीं गिरावट दिखी है प्रॉफिट में एंड इवन एनपीए कंपनी का बढ़ा है। तो क्या टारगेट रहेगा शेयर का, क्या एंट्री लेवल बन सकते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो गाइज आप पूरा वीडियो देखना, उसके बाद ही डिसाइड करना कि क्या करना चाहिए हमें इस शेयर में। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो और ये वीडियो कहीं ना कहीं कुछ वैल्यू ऐड कर रहा है या फिर थोड़ा सा भी आपको इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो प्लीज गाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जहाँ हम क्वालिटी स्टॉक्स पे डिस्कस करते हैं ऑन रेगुलर बेसिस पे। तो बिना किसी देर के बढ़ते हैं आगे। एंड एक चीज ऐड करना चाहता हूँ गाइस, एक हफ्ते पहले हमने विष्णु केमिकल्स को कवर किया था और जहाँ हमारा टारगेट था 520 का, जो आज शेयर ने 513 का हाई मार्क किया है और आने वाले टाइम में आपको 520 के टारगेट भी अचीव होते जरूर नजर आएँगे। आप हमारा ये वीडियो देख सकते हो फॉर your reference. अब आते हैं टॉपिक पे। M&M financial services found हुई थी 1991 में, 33 साल हो चुके हैं इस कंपनी को। एंड कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है वो हम देख लेते हैं। ये कंपनी लोन ऑफर करती है जैसे कि vehicles like car, tractors, three wheeler etcetera. And even company SME finance करती है जैसे कि secure business loan, equipment financing loan भी ऑफर करती है। मीन्स ये शेयर आपको लॉन्ग टर्म में एक अच्छा रिटर्न बना के दे सकता है, तो ये शेयर को अपने रडार पर जरूर रखें। तो अब आता है कंपनी के डेटा पे। कंपनी लिस्ट हुई थी मार्च 2006 में अट्ठाईस रुपए के प्राइस पर और अब शेयर ट्रेड कर रहा है 270 के आसपास। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं M&M फाइनेंशियल ने अब तक कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। एक साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने कुछ भी रिटर्न नहीं दिया है, इवन 1.44% माइनस हुआ है अपने कैपिटल में से, और 5 साल में 31% का रिटर्न दिया है। और जहां ऑल टाइम रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन 850% के आसपास का रिटर्न दिया है। मींस 2006 में किसी ने 10,000 भी इसमें इन्वेस्ट किया होता तो आज 10,000 की वैल्यू होती पंचानवे हजार, नाइन्टी फाइव थाउजेंड के आसपास। मींस ये शेयर ने लॉन्ग टर्म में एक अच्छा खासा रिटर्न बना के दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे, कंपनी के फंडामेंटल्स कितने स्ट्रांग हैं एंड एक्सपर्ट्स क्या रेटिंग दे रहे हैं वो हम देख लेते हैं। 47% एक्सपर्ट्स बाय की रेटिंग दे रहे हैं, 38% होल्ड एंड 15% सेल की रेटिंग दे रहे हैं 34 एनालिस्ट में से। मार्केट कैप करीबन 33,000 करोड़ के आसपास है, पी रेशियो 15.18 है, इंडस्ट्री भी 18.60 है।
Means as per industry P share सस्ते प्राइस पर ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू एक सौ बासठ की है, विच मीन्स के बुक वैल्यू से एक सौ छह रुपये महंगा मिल रहा है आपको। एंड इसके सामने दो की फेस वैल्यू पे है ये शेयर। एंड कंपनी का डेट है 5.43, मीन्स इस एनबीएफसी सेक्टर में इनका डेट रहता है। मीन्स ये शेयर कहीं ना कहीं वैल्यूएशन वाइज कंफर्ट दे रहा है, नो डाउट। और जहां कंपनी ने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 1943 करोड़ का प्रॉफिट बनाया है। और अब हम चार्ट देख लेते हैं, थोड़ा टेक्निकल वाइज देख लेते हैं जिससे और चीजें क्लियर हो सके। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है 270 के आसपास। इसका 52 वीक हाई था 343 एंड 52 वीक लो है 237 के आसपास। अगर इस लेवल से 270 से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको 250, 220 और 200 के लेवल्स दिखा सकता है। बट 250 के नीचे जाना थोड़ा मुश्किल लगता है एंड इवन हम शेयर को बॉटम पे नहीं पकड़ सकते। ये नोट करना हमारे लेवल्स कभी भी ये लेवल्स पे मिलता है तो ये शेयर के बारे में जरूर सोच सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। अगर कोई एंट्री लेने का सोच रहा है तो करंट लेवल्स पे आप एंट्री ले सकते हो या फिर हर 4% की गिरावट पर आप एसआईपी कर सकते हो। और जहां हम टारगेट की बात करते हैं तो हमारा शॉर्ट टारगेट रहेगा 280 और जैसे ही 280 के लेवल को सस्टेन करेगा तो ये शेयर आपको 300, 320 और 330 के लेवल्स दिखा सकता है। मींस इस लेवल से 20 से 25% के आसपास का अपसाइड दिखता है आने वाले टाइम में। आप नोट करना हमारा टारगेट आपको 12 से 15 महीने में अचीव होते जरूर नजर आएंगे। उससे पहले भी टारगेट अचीव हो सकता है, बट सेफर साइड के लिए 12 से 15 महीने का टाइम फ्रेम लेके चल सकते हो। एट लास्ट कंक्लूजन क्या है, क्या करना चाहिए हमें इस शेयर में? बिल्कुल बने रह सकते हो शेयर में, नई खरीदारी करने का भी सोच सकते हो जो हमने लेवल्स बताए हैं उसके हिसाब से। कभी कोई भी गिरावट मिलती है तो जरूर सोच सकते हो शेयर के बारे में 330 के टारगेट के लिए। एंड हर गिरावट पर आप एसआईपी कर सकते हो, एक्यूमुलेट कर सकते हो। तो ये शेयर आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड करें अगर आपके पोर्टफोलियो में तो बिल्कुल बने रहे। एंड मार्केट को वक्त देना गाइस, पेशेंस रखना, तभी आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। बिकॉज ये मार्केट है, उतार चढ़ाव अप एंड डाउन रहेगा ही रहेगा, कभी भी मार्केट वन साइडेड नहीं चलता है। तो अपने पैसे ऐसी जगह निवेश करें जहां आपका पैसा, आपका कैपिटल सेफ रहे, एक नॉमिनल रिटर्न मिले आपको। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप निफ्टी बीस, IT बीस के बारे में सोच सकते हो, हर गिरावट पर आप एसआईपी कर सकते हो। एंड हाँ दोस्तों, अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज अपने एडवाइसर से जरूर सलाह लें एंड सबसे ज्यादा आप खुद रिसर्च करें। आई होप आपको ये वीडियो एंड हमारी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अब हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखना। जय हिंद गाइस।